दोस्तों, जैसा कि आज आप सभी लोग देख रहे हैं, आज इंसान ने इतनी तरक्की कर ली है कि आज इंसान धरती के ख़त्म होने के डर से चांद और मंगल जैसे ग्रहों पर घर बसाने की तैयारियां कर रहा है। आज science को बढ़ता देख बहुत सारे मसीह जवानों ने परमेश्वर का त्याग तक कर दिया है। यहाँ तक कि बहुत सारे लोगों का तो ये मानना है कि बाइबल सिर्फ और सिर्फ क्रिश्चियन धर्म को फैलाने की एक किताब है, जिसे सिर्फ इसी मंशा से लिखा गया है कि क्रिश्चियन धर्म को आगे फैलाया जाए। मगर जब हम लोग बाइबल को पढ़ते हैं तो दोस्तों बाइबल के अंदर हमें बहुत सारी ऐसी बातें जो कि धरती के रिलेटेड और इस मानव जाति के रिलेटेड हमें बाइबल के अंदर पढ़ने को मिलती है। मगर जब हम दुनिया की ओर देखें, जैसा कि आज आप सभी लोग जानते हैं, हमें स्कूलों में भी आज तक यही बताया जाता है कि मानव जाति का जन्म बंदरों से या फिर एक बड़ा धमाका हुआ और फिर कीड़े मकोड़ों की तरह ही इंसानों का जन्म भी हुआ और हमारे जीवन की शुरुआत हुई और परमेश्वर का और मानव जाति का कोई लेना देना नहीं है। आज बहुत सारे मसीह लोग भी इन्हीं बातों को सोच सोच कर परेशान हैं, क्योंकि उन्होंने भी लोगों से ऐसा ही सुना। तो दोस्तों आज की वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को ऑन जरूर करें। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं बाइबल ने दिए जवाब विज्ञान के सवालों के। तो दोस्तों आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आज आप सभी को पता है, विज्ञान जैसे कि आसमान के अंदर आज बड़े बड़े मिशन कर रहा है, वैसे ही आज विज्ञान समुद्र के अंदर भी बहुत बड़ी बड़ी खोजों को कर रहा है। तो दोस्तों हमें बाइबल के अंदर कुछ ऐसी बातें देखने को मिली जो कि सच में चौंका देने वाली थी। तो दोस्तों जब हम बाइबल को पढ़ते हैं, बाइबल के एक वचन में हमें देखने को मिला, पासलम 8:8 जब आप पढ़ेंगे, यानी भजन संहिता 8:8, उसके अंदर हमें देखने को मिला the birds in the sky and the fish in the sea and whatever passes through the path of the seas. तो दोस्तों जब आप इसे हिंदी बाइबल में पढ़ेंगे, हिंदी बाइबल के अंदर इसे अच्छे से ट्रांसलेट नहीं किया गया, तो दोस्तों मैं आपको कहूंगा कि एक बार आप इंग्लिश में इस वचन को जरूर पढ़ें, क्योंकि यहां पर लिखा गया है the path of the seas. The path of the seas का मतलब यानी समुद्र के रास्ते। तो दोस्तों आप पढ़ सकते हैं इस बाइबल के अंदर हमें देखने को मिलता है कि बाइबल समुद्र के अंदर रास्तों की बात कर रही है, मगर पासलम यानी भजन संहिता ये बुक तो हजारों साल पहले लिखी गई थी और हजारों साल पहले तो समुद्र के अंदर लोग जाया भी नहीं करते थे। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, जो पहले के लोग हुआ करते थे, जो नाव में चलते थे, तो दोस्तों वो नाव को ज्यादा दूर तक भी समुद्र में नहीं लेकर जाया करते थे, क्योंकि उनको ऐसा लगता था ये धरती चौरस है और जहां की ओर पानी बह रहा है कहीं हम धरती से नीचे ना गिर जाएं, मगर इतने साल पहले जब लोग समुद्र को इतने अच्छे से जानते भी नहीं थे, तो बाइबल के अंदर ये बात कहां से आई, the path of the seas, यानी समुद्र के रास्ते। इंसानों ने तो सन 1800 में ही इन सब चीज़ों की खोज करनी शुरू की, मगर परमेश्वर के इस वचन में ये बात हजारों साल पहले ही लिख दी गई थी। मैथ्यू मोरिया वो पहले इंसान थे जिन्होंने इसकी खोज की थी। एक बार जब मैथ्यू मोरिया बीमार थे तो उन्होंने अपने बेटे को बाइबल पढ़ने को कहा। जब उनके बेटे ने बाइबल को खोला, उसमें से एक वचन पढ़ा, पासलम 8:8 यानी भजन संहिता 8:8 पढ़कर जब मैथ्यू को सुनाया तो उन्होंने इस बात को सुना कि बाइबल हमें समुद्र के अंदर रास्तों के बारे में बता रही है। तो उन्होंने सोचा जब मैं ठीक हो जाऊंगा तो मैं इसकी खोज मैं जरूर करूंगा, और उन्होंने सफलतापूर्वक इसकी खोज भी की। और मैथ्यू मोरिया ने एक किताब लिखी जिसका नाम था ट्रैक इन the सी। आज जो लोग नेवी की पढ़ाई करते हैं तो उनको ये किताब ज़रूर पढ़नी पड़ती है। तो इस बात से हमें ये देखने को मिलता है कि science ने भी बाइबल से बहुत सारी बातें सीखी हैं। और यही नहीं, क्या आपको पता है समुद्र के नीचे जल के सोते पाए जाते हैं? ये बात सुनकर आपको हैरानी होगी कि आखिर समुद्र के नीचे भी नदियां पाई जाती हैं और समुद्र के नीचे भी जल के सोते पाए जाते हैं। आज जब हम समुद्र को देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है ये एक बार ही भरा गया होगा और ये तब से लेकर अब तक ऐसा ही है। ये बात भी science को बाइबल से ही मिली कि समुद्र के नीचे जल के सोते पाए जाते हैं। जब हमने बाइबल को पढ़ा, अय्यूब 38:8, उस वचन के अंदर हम पढ़ते हैं, फिर जब समुद्र ऐसा फूट निकला मानो वह गर्भ से फूट निकला, तब किसने द्वार मूंद कर उसको रोक दिया। आज विज्ञान को भी इसके सबूत मिल चुके हैं और उन्होंने भी लाइव science के द्वारा दुनिया को बताया कि समुद्र के नीचे जल के सोते पाए जाते हैं। तो यहाँ तक कि जब हमने बाइबल को और पढ़ा, उसमें हमने देखा कि बाइबल के अंदर जब नूह के समय में जल तबाही आई थी तो उस वक्त में हम पढ़ते हैं उत्पत्ति 7:11, जब नूह की अवस्था के 600वें वर्ष के दूसरे महीने का 17वां दिन आया, उसी दिन बड़े गहरे समुद्र के सब सोते फूट निकले और आकाश के झरोखे खुल गए। तो यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं समुद्र के नीचे सोतों की बात की जा रही है। बाइबल हमें पहले से ही बता रही है, तो अब आप लोग देख सकते हैं। इतना ही नहीं, बाइबल को अगर हम और आगे पढ़ें तो बाइबल के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे राज देखने को मिलते हैं जिनके बारे में आज science को पता भी नहीं। मगर जब बाइबल को पढ़ा गया तो बहुत सारे सवालों के जवाब हमें बाइबल के अंदर से देखने को मिले और science अपने मिशन में सक्सेस भी हुआ। जैसा कि हम बाइबल पढ़ते हैं और हमें देखने को मिलता है कि समुद्र में पहाड़ का पाया जाना।
यहाँ भी आप लोगों को बहुत अजीब सी बात लग रही होगी कि समुद्र के नीचे आखिर पहाड़ कैसे हो सकते हैं, मगर बाइबल के इस बात के बारे में जब हमने पढ़ा, जब हम पढ़ते हैं योना नबी की किताब, तो हमें पता चलता है कि समुद्र के नीचे बड़े बड़े विशाल पहाड़ पाए जाते हैं। जब हमने पढ़ा योना 2:6, मैं पहाड़ों की जड़ तक पहुंच गया था, मैं सदा के लिए भूमि में बंद हो गया था, तो भी हे मेरे परमेश्वर यहोवा, तूने मेरे प्राणों को गड्ढे में से उठाया है। तो जैसा कि अभी हमने इस वचन को पढ़ा, इस वचन के अंदर बाइबल हमें समुद्र के नीचे बड़े बड़े विशाल पहाड़ों की बातें कर रही है। और मैं आपको बता दूं, आज science को वह बड़े बड़े विशाल पहाड़ मिल चुके हैं। एक दो नहीं बल्कि हजारों की संख्या में समुद्र के नीचे बड़े बड़े विशाल पहाड़ पाए जा चुके हैं। आज बहुत सारी खोज science समुद्र में कर रही है, मगर मैं आपको बता दूं बाइबल में आज ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो आज मनुष्य के मन में बहुत सारे सवाल पैदा करते हैं। हमें परमेश्वर के वचन को ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है ताकि परमेश्वर हमें पृथ्वी के बहुत गहरे गहरे राज बता सके। आज परमेश्वर का वचन हमें पृथ्वी की भी बहुत सारी ऐसी बातों के बारे में बताता है। जैसा कि हम सब लोगों ने अक्सर ये सुना था कि पृथ्वी चपटी है, और बहुत से लोग ये कहते थे कि पृथ्वी को शेषनाग के सिर पर रखा गया है और वह उसे संभाले हुए है। और पुराने समय के जो यूनानी लोग थे वह ये मानते थे कि उनका देवता एटलस पृथ्वी को अपनी पीठ पे संभाले हुए है, और ऐसी बहुत सारी बातें हमें पृथ्वी को लेकर सुनने को मिलती थी। मगर दोस्तों, जब हमने बाइबल को पढ़ा तो बाइबल भी इसके बारे में कुछ कहती है, मगर बाइबल इसके बिल्कुल ऑपोजिट बताती है। जब हमने बाइबल को पढ़ा, अय्यूब 26:7 जब हम पढ़ते हैं, उसमें लिखा वह उत्तर दिशा को निराधार फैलाता रहता है और बिना टेक पृथ्वी को लटकाए रहता है। तो जब हम इस वचन को पढ़ते हैं, हमें यहाँ पर साफ साफ देखने को मिलता है कि यहाँ पर बाइबल हमें बता रही है कि पृथ्वी को बिना किसी टेक के, बिना किसी सहारे के हवा में लटकाया हुआ है। पर हमने तो शुरू से यही सुना था कि पृथ्वी को किसी ने सहारा दिया हुआ है, मगर आज बाइबल की इस बात को science भी प्रूव कर चुका है कि पृथ्वी को किसी ने भी सहारा नहीं दिया हुआ, वह आकाश में ऐसे ही लटकी हुई है। और दोस्तों, जैसा कि आज आप सभी को पता है कि पृथ्वी आकाश में ऐसे ही लटकी हुई है, और यहाँ तक कि बाइबल हमें पृथ्वी के आकार के बारे में भी कुछ ऐसी बातें बताती है। आपको जैसा कि पता था कि पुराने समय के लोग पृथ्वी को चपटा मानते थे। वो लोग पृथ्वी को चपटा इसलिए मानते थे, उनको ऐसा लगता था कि अगर पृथ्वी गोल हुई तो हम लोग नीचे क्यों नहीं गिर जाते, अगर पृथ्वी गोल होगी तो हम नीचे गिर जाएंगे। मगर दोस्तों, आज बाइबल भी इसके बारे में हमें कुछ बात बताती है। जब हम पढ़ते हैं यशायाह 40:22, यह वह है जो पृथ्वी के घेरे के ऊपर आकाश मंडल पर विराजमान है और पृथ्वी के रहने वाले टिड्डी के तुल्य हैं, जो आकाश को मलमल की नाई फैलाता है और ऐसा तान देता है जैसे रहने के लिए तंबू ताना जाता है। तो दोस्तों जैसा कि हमने अभी इस वचन को पढ़ा, इस वचन के अंदर हमें साफ साफ देखने को मिल रहा है कि पृथ्वी का आकार गोल है, ये हमें बाइबल बता रही है। मगर दोस्तों सन 1800 में हमारी science ने काम करना शुरू किया और उसके बाद science को पता चला कि हमारी पृथ्वी का आकार गोल है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बाइबल कितने पुराने समय से बता रही थी कि हमारी पृथ्वी का आकार गोल है। और यहाँ तक ही नहीं, जब हमने बाइबल को और पढ़ा तो बाइबल हमें खतने के बारे में भी बताती है कि आखिर खतना जो है वो 8वें दिन ही क्यों किया जाता है। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि मुस्लिम धर्म के अंदर खतना किया जाता है, मगर ये खतना 8वें दिन पर ही क्यों किया जाता है, तो दोस्तों इसके बारे में भी हमें बाइबल बताती है। जब हम पढ़ते हैं उत्पत्ति 17:12, उसमें हम देखते हैं, पीढ़ी पीढ़ी में केवल तेरे वंश के ही लोग नहीं, पर जो तेरे घर में उत्पन्न हो वह परदेशियों को रुपा देकर मोल लिया जाए, ऐसे सब पुरुष भी जब 8 दिन के हो जाएं तब उनका खतना किया जाए। तो दोस्तों आपने देखा कि बाइबल में यह बताया गया कि 8वें दिन पर खतना किया जाना चाहिए। मगर दोस्तों जब ये बात science को पता चली कि 8वें दिन पर ही क्यों खतना किया जाता है, तो साइंटिस्ट ने इस बात पर रिसर्च की कि आखिर 8वां दिन ही क्यों चुना गया खतने के लिए। तो जब साइंटिस्ट ने इसके ऊपर रिसर्च करना शुरू किया तो उनको पता चला कि 8वें दिन बच्चे के अंदर ब्लड क्लोटिंग एलिमेंट्स 100% से ज़्यादा होता है, जिससे कि बच्चे को कोई भी रिस्क नहीं होता। अगर 8वें दिन से पहले या 8वें दिन के बाद उसका खतना किया जाए तो दोस्तों बहुत ज़्यादा रिस्क की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए बाइबल भी बताती है कि 8वां दिन पर ही खतना किया जाना चाहिए। तो दोस्तों आज इंसान के मन के अंदर बहुत सारे ऐसे सवाल उठते हैं कि ये कैसे हो गया। तो दोस्तों ये सारी बातें आज बाइबल के अंदर आप लोग देख सकते हैं। आज बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि मनुष्य जाति इस धरती पर कैसे आ गई। तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो हमें बाइबल के अंदर देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों मैं आपको कहूंगा एक बार आप बाइबल को जरूर पढ़ें। तो दोस्तों आज जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बहुत सारे लोगों के जीवन में बहुत बड़ी बड़ी गवाहियां बनती हैं, मगर दोस्तों आज हम उन गवाहियों को नहीं देते। तो दोस्तों अगर आपके जीवन में बहुत बड़ी गवाही है तो दोस्तों आप हमारे WhatsApp number जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जा रहा है, आप हमें WhatsApp करें, अपनी गवाही के बारे में बताएं। तो दोस्तों ताकि जो लोग परमेश्वर को नहीं जानते, जिन लोगों को परमेश्वर के बारे में नहीं पता, वह लोग भी आपकी गवाही के द्वारा बच सके, वह लोग भी परमेश्वर के सुसमाचार को सुन सके आपकी गवाही के द्वारा। तो दोस्तों अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को ऑन जरूर करें।